क्या तुम्हें पता है? Ant-Man, Ant-Man की टीम में राइट और शूट नहीं किया था Actually में ये बात मूवी के end production stage पे जाके पिछ की गई कि भाई Loki season 2 की एक clip-upन यूज कर लेते हैं और Actually में इस Victor Timely वाले scene को Loki season 2 के crew ने शूट किया था और लिखा था और इस particular statement को सुनने के बाद भाई बहुत सारी questions खाड़े हो जाते हैं जैसे कि कौन से episode का इस scene हो सकता है? क्या Victor Timely MCU के अंदर he who remains के पहले से exist कर रहा है? मतलब कि he who remains के मरने से पहले exist कर रहा है और इस particular statement से क्या कुछ reveal होता है Loki season 2 का plot? लेकिन उसे पहले मेरा नाम है अविनाश और आप इस channel को subscribe कर सकते हो है ऐसा ही interesting content regular देखने के लिए तो भाईसाब केविन चाचा ने अब Loki के season 2 को और में ज्यादा पोस्ट पॉंड कर दिया है और यह summers में आएगा हमारा summer नहीं अमेरिका वालों का summer यानि कि September या October तक उन Loki की season 2 को expect कर सकते हो और इसके लावा जितनी बिजनी प्लस सीरीज थी वो सब cancel हो गई है तो फिलाल यह बात है पिछले हफते की जहां पिछले हफते ही पेटेन रीड यानि कि Antman and the Wasp Quantumania की डिरेक्टर ने ये reveal किया प्लस कर सकते हैं and finally उन्होंने इस decision को agree किया और movie में हम evicted timely के एक scene दिखने को मया Actually में Payton Reed ने officially ये confirm कर दिया कि भाई जो scene हमें देखने को मिला Antcrates में वो actually में Loki season 2 का है अब उन्होंने ये नहीं बताया कि कौन से episode का scene है क्योंकि वो एक major spoiler हो सकता था उनकी according पर फिर हम किस के लिए बैठे हैं भाई हम job छोड़ दे क्या हम decode करने के लिए ये तो बैठे हैं तो देखो मेरे recording हो सकता है कि Loki के season 2 का पहला या फिर दूसर एपिसोड हो वो सरिफ starting के build-up के लिए यूज़ की जाती है अब यहाँ पर Mobius को भी Victor Time Lee का कोई भी idea नहीं है सरिफ Loki को idea है जिसे साफ पता चलता है कि भाई जहां से Loki का season 1 खतम हुआ था वहीं से season 2 स्टार्ट होगा यानि कि जब Selvi Kang को मार देती है और Loki को वहाँ से भगा देती है वापिस TV के अंदर तो TV के अंदर बहुत कुछ चेंज हो जाता है जैसे कि Time Keepers का statue जहां पहले बना हुआ था अब वहाँ किसी Kang variant का statue बना हुआ है एंड मोबियस लोगों को लोगी के बारे में कुछ भी याद नहीं है तो इससे ये बात तो साफ पता चल जाती है कि भाई Loki का season में जहाँ से खतम हुआ था वहीं जे season 2 स्टार्ट हो रहा है यानि कि इस Victor टैमली वाले scene से तो eventually ये पहले episode या फिर दूसरे episode में भी ये scene देखने को मल जाएगा अब हाँ अगर मावराल वाले scene को काट ना दे पूरे series से हलाकि काटने वाला काम तो Warner Bros. का है न अनिवेज इस पूरे set design को देखके जो कि हमें end grade scene में देखने को मिला था तो साफ पता चलता है कि भाई ये scene early 90s का है 1920s ये 1930s के आसपास का अब यहाँ पर audience पे बैठे कुछ लोग की costume देखोगे न तो तुम्हें वही पूरानी vibe देगी जो कि most probably अगर तुमने फीकी ब्लाइनर देखा है तो उसके अंदर भी लोग ऐसे ही costume पहना करते थे आसी ही है वो future का एक बंदा है जो past में चला जाता है और अपने future और advanced tech की मदद से उस city का mayor बन जाता है जिसको भी वो खुद बनाया रहता है इस से लेटेड बहुत सारे reference है mcu के अंदर जैसे Captain America की first movie में हमें देखने को मिला था Dr. Phineas Horton का एक project जो की comics में भी exist करता है बस फरकितना है कि comics में Victor Timely ने उसे human torch का project बनाने के लिए दिया था लेकिन Captain America first Avenger movie में उसे Mr. Plastic या फिर कह सकते हो Mr. Fantastic type का एक super hero बनाते हुए दिखाया गया अब देखो Victor Timely की comic origin ही ऐसी है कि अपट इस बारे में कुछ clear नहीं कह सकते है कि भाई हीवु रिमेंस के साथ साथ ही Victor Timely भी रह रहा था क्या original timeline के अंदर एंड सिंस Victor Timely को जादा exposure नहीं मिला है comics के अंदर बहुत कम ही दिखाया के इसको comics में तो ये काफी mysterious character बन जाता है जिसके बारे में जादा knowledge किसी को भी नहीं है Anyways अब हम Marvel fans सिर्फ wait ही कर सकते हैं लोकी की season 2 का और कुछ भी नहीं या फिर leaks से हमें पता चलता साथ कुछ बागी अकर कुछ भी new detail आईगी तो मैं इस channel पर बताई दूँगा तो अगर तुम मिस नहीं करना चाहते हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर कर देना वीडियो पसंद आए हो तो like करना दोस्तों के साथ से ज़रूर करना मेरा नाम है विनाश और मैं आपसे मिलता हूँ किसी और दिन ऐसे ही amazing वीडियो के साथ तब तक के लिए goodbye